रहे थे PT365 polity की, जिसमें हम लोग काफ़ी सारे टॉपिक्स कर चुके हैं। तो हम लोग के टॉपिक जो चल रहे थे वो न्यायपालिका के चल रहे थे। तो हम लोग ने देखिए यहाँ तक काफ़ी सारे टॉपिक्स कर लिए थे न्याय न्यायपालिका से जुड़े हुए, या आपने यहाँ तक देखे थे live streaming of constitution bench hearing, ये सब हमने कर लिए थे, ठीक है। सुपेस क्या होता है। अब इससे आगे के जो फैक्ट्स हैं वो देखेंगे। बंद कमरे में सुनवाई, इन कैमरा प्रोसीडिंग। देखिए सुप्रीम कोर्ट ने बलात्कार के मामले में बंद कमरे में सुनवाई करने से संबंधित याचिका को खारिज कर दिया है, ठीक है। खुली अदालती सुनवाई के विपरीत बंद कमरे में सुनवाई गोपनीय तरीके से की जाती है। देखिए एक होती है ओपन कोर्ट में सुनवाई होती है जो सबके सामने, एक बंद कमरे में सुनवाई गोपनीय तरीके से की जाती है। तो जो बलात्कार के मामले होते हैं उसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या है, बंद कमरे में सुनवाई करने से संबंधित जो याचिका है उसको खारिज कर दिया है। इस प्रकार की सुनवाई संवेदनशील मामलों में न्यायपालिका के विवेक के अनुसार की जाती है। इसके माध्यम से बाद में शामिल पक्षकारों की सुरक्षा और निजता सुनिश्चित की जाती है। तो देखिए इस प्रकार की सुनवाई क्यों करते हैं बंद कमरे में? देखिए संवेदनशील जो मामले होते हैं तो उनमें न्यायालय के विवेक के अनुसार अगर न्यायालय को ऐसा लगता है तो की जाती है। इसके माध्यम से क्या है, जो वाद में शामिल जो पक्षकार होते हैं उनकी सुरक्षा और निजता सुनिश्चित की जाती है कि उनकी सुरक्षा और निजता बनी रहे। ऐसी सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से या बंद कमरों में की जाती है। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से या बंद कमरों में होती है। जनता और प्रेस को इस प्रकार की सुनवाइयों से दूर रखा जाता है। जैसे आप देखते होंगे कि जनता बैठी रहती है, मतलब आपने देखा होगा, ऐसा नहीं होता है बंद कमरे वाली सुनवाई में, प्रेस को भी दूर रखते हैं। ऐसी सुनवाई न्यायिक अलगाव, नपुंसकता जैसे वैवाहिक विवादों के मामलों में पारिवारिक अदालतों में की जाती है, ठीक है। तो कोई पारिवारिक मामला है तो पारिवारिक अदालतों में ऐसी बंद कमरों में सुनवाई होती है। इसके अतिरिक्त मान लीजिए किसी का निजता का मामला है तो ऐसी सुनवाई होती है। इसके अतिरिक्त आतंकवादी गतिविधियों में गवाहों की गवाही के दौरान न्यायालय के विवेकानुसार उसकी रक्षा, उनकी रक्षा करने और राष्ट्रीय सुरक्षा को बनाए रखने के लिए भी की जाती है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए किसी गवाह की रक्षा के लिए ऐसा किया जा सकता है। पूर्ण न्यायालय बैठक, फुल कोर्ट मीटिंग क्या होता है? देखिए भारत में नए मुख्य न्यायाधीश जो हैं सीजेआई ने पूर्ण न्यायालय की एक बैठक बुलाई है, ठीक है। तो जो नए हमारे सीजेआई हैं उनने पूर्ण न्यायालय की एक बैठक बुलाई। पूर्ण न्यायालय की बैठक से तात्पर्य ऐसी बैठक से है जिसमें न्यायालय के सभी न्यायाधीश भाग लेते हैं। तो पूर्ण न्यायालय की बैठक में जितने भी मतलब जज होंगे सब भाग लेते हैं। हालांकि इसमें आ, इसके आयोजन को लेकर कोई लिखित नियम नहीं है, मतलब ऐसा कोई लिखित नियम नहीं है। न्यायालय परंपरा के अनुसार न्यायपालिका के महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा करने के लिए भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा पूर्ण न्यायालय की बैठकें बुलाई जाती हैं। लेकिन जो न्यायालय परंपरा है उसके अनुसार न्यायपालिका के जो अगर कोई इम्पोर्टेंट मुद्दा है उस पर चर्चा करने के लिए भारत के जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो पूर्ण न्यायालयों की बैठकें बुलाते हैं।
इस तरह की बैठकों का उपयोग देश की कानूनी व्यवस्था के समक्ष विद्यमान समस्याओं से निपटने और न्यायालय के प्रशासनिक व्यवहार में कोई भी संशोधन करने के लिए एक साझा समाधान पर पहुँचने हेतु किया जाता है। तो आ, मतलब जैसे कि आ, क्यों करते हैं इस तरह की बैठे तो बैठकें? तो इसका उपयोग देश की जो कानूनी व्यवस्था के समक्ष जो भी विद्यमान समस्याएँ हैं, जो हमारी कानूनी व्यवस्था है उसके समक्ष क्या समस्याएँ हैं, न्यायालय के प्रशासनिक व्यवहार में कोई भी संशोधन करने के लिए एक साझा समाधान पर पहुँचने हेतु किया जाता है। ठीक है, तो मतलब पूर्ण न्यायालय बैठक एक जैसे याद कर लीजिए कि सारे जजेस को बुलाया जाता है। ठीक है, जो इम्पोर्ट छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, मान लो एक लाइन में उन्होंने पूछ लिया तो आपको पता होना चाहिए, है ना। उच्च तर न्यायपालिका में भाषा, लैंग्वेज इन हायर जुडिशरी। देखिए संविधान के आर्टिकल 348 का क्लॉज वन के अनुसार जब तक कि संसद विधि द्वारा अन्यथा उपबंध ना करे तब तक सुप्रीम कोर्ट और प्रत्येक हाई कोर्ट में सभी कार्यवाहियाँ अंग्रेजी भाषा में संपन्न होंगी। ठीक है, आर्टिकल 348 का क्लॉज वन जो है, ठीक है, 348 का क्लॉज वन, उसके अनुसार क्या है, जब तक कि संसद, मतलब जो हमारी संसद है वो विधि बना के, ठीक है, लॉ बना के या कोई अन्य अन्य तरीके से वो बंद ना करे तब तक सुप्रीम कोर्ट और जितने भी हाई कोर्ट है उसमें जितनी भी कार्रवाई होगी वो इंग्लिश में होगी, ठीक है, अंग्रेजी भाषा में संपन्न होगी। संसद द्वारा अभी तक ऐसा कोई कानून नहीं बनाया गया इस संबंध में। आर्टिकल 348 का जो क्लॉज टू है, किसी राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से उस राज्य के हाई कोर्ट की कार्यवाहियों के लिए हिंदी या उस राज्य के शासन संबंधी उद्देश्यों के लिए प्रयोग होने वाली किसी अन्य भाषा के प्रयोग की अनुमति दे सकता है। तो क्या है कि किसी राज्य का जो राज्यपाल है, ठीक है, क्या किसी राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति की पूर्व सहमति लेकर, ठीक है, राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति की पूर्व सहमति लेकर उस राज्य के हाई कोर्ट की कार्यवाहियों के लिए, मतलब जो उस राज्य के हाई कोर्ट है उसकी कार्यवाही के लिए हिंदी या उस राज्य के शासन संबंधी उद्देश्यों के लिए प्रयोग होने वाली किसी अन्य भाषा के प्रयोग की अनुमति दे सकता है। तो मतलब राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति की पूर्व सहमति लेगा और उस राज्य के हाई कोर्ट की कार्रवाई के लिए हिंदी या अन्य भाषा के प्रयोग की अनुमति दे सकता है। ठीक है, हालांकि हाई कोर्ट द्वारा पारित निर्णय, डिक्री, आदेश अंग्रेजी भाषा में होंगे, ये सब अंग्रेजी भाषा में होंगे। तो ये उच्च न्यायपालिका में भाषा संबंधी प्रावधान के बारे में था। अब अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं, टेली-लॉ सेवा। देखिए न्याय विभाग और नालसा ने कानूनी सेवाओं के एकीकृत वितरण पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। किसने? न्याय विभाग और नालसा ने मिलकर जो कानूनी सेवाओं के, जो भी कानूनी सेवा है उनके एकीकृत वितरण के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौते के अनुसार नालसा प्रत्येक जिले में केवल टेली लॉ कार्यक्रम के लिए सात सौ वकीलों की सेवाएं प्रदान करेगा। तो क्या है ये समझौता? नालसा जो है, ठीक है, वो प्रत्येक ज़िले में सारे, मतलब हर डिस्ट्रिक्ट में केवल टेली लॉ कार्यक्रम के लिए क्या है, सात सौ वकीलों की सेवाएँ प्रदान करेगा। पैनल में शामिल किए गए वकील रेफरल वकीलों के रूप में भी काम करेंगे। तो ये रेफरल वकीलों के रूप में भी काम करेंगे। ये मुकदमेबाजी से पहले के चरण में विवाद से बचने में सहायता करेंगे। ठीक है, तो जो मुकदमेबाजी होती है उससे पहले के चरण में विवाद से बचने में ये सहायता करेंगे, साथ ही विवाद समाधान तंत्र को भी मजबूत करेंगे। ठीक है, तो ये जो वकील होंगे वो विवाद समाधान तंत्र को मजबूत करेंगे। टेली लॉ पहल 2017 में विधि और न्याय मंत्रालय के अंतर्गत न्याय विभाग ने शुरू की थी। तो ये कब शुरू की गई थी? टेली लॉ पहल ये 2017 में विधि न्याय और न्याय मंत्रालय के अंतर्गत न्याय विभाग ने शुरू की थी। यह पहल एक विश्वसनीय और कुशल ई इंटरफेस प्रदान करती है। क्या प्रदान करती है? विश्वसनीय और कुशल ई इंटरफेस। यह मुकदमेबाजी से पहले विवाद समाधान के उपाय भी सुझाती है। जो मुकदमे होते हैं उनसे पहले विवाद समाधान के उपाय सुझाती है, मतलब कि विवाद का समाधान पहले ही हो जाए। टेली लॉ पहल कानूनी मदद मांगने वाले हाशिए पर रह रहे लोगों को कानूनी सहायता को अधिक महत्व देती है। तो जो टेली लॉ पहल है, मान लीजिए जो हाशिए पर लोग रह रहे हैं जिनके पास सुविधा नहीं है, ठीक है, और ऐसे लोग कानूनी मदद मांग रहे हैं तो उनको कानूनी सहायता देने को अधिक महत्व देती है। ये एक लाख ग्राम पंचायतों में कॉमन सर्विस सेंटर में उपलब्ध टेली और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अवसंरचना का प्रयोग करती है। ठीक है, एक लाख ग्राम पंचायतों में जो कॉमन सर्विस सेंटर है उसमें उपलब्ध टेली और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अवसंरचना का ये प्रयोग करती है। इन कॉमन सर्विस सेंटर्स के माध्यम से ये पहल पैनल में शामिल वकीलों द्वारा लोगों को कानूनी सलाह उपलब्ध कराती है। तो इन कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से क्या है, पैनल में जो भी वकील होंगे उनके द्वारा ये क्या है, लोगों को कानूनी सलाह उपलब्ध कराती है। ठीक है, तो इसका एक रिवीजन करिए कि टेली सेवा न्याय विभाग और नालसा ने मतलब कानूनी सेवाओं के एकीकृत वितरण पर एक, एक समझौता किया है मिलकर। ठीक है, तो क्या है, सात सौ वकीलों की सेवाएं प्रदान करेंगे। दो हज़ार सत्रह में विधि और न्याय मंत्रालय के अंतर्गत न्याय विभाग ने इसे शुरू किया था। थोड़ा सा इसको ऐसे ही शॉर्ट में ध्यान रखें। देखिए, ब्रॉडकास्ट सेवा पोर्टल क्या है? ये अलग अलग प्रकार के लाइसेंस, अनुमतियों, पंजीकरण आदि के लिए ब्रॉडकास्टर्स के आवेदनों की त्वरित फाइलिंग और प्रोसेसिंग हेतु एक ऑनलाइन पोर्टल सॉल्यूशन है। ब्रॉडकास्ट सेवा पोर्टल नाम से ही पता चल जाएगा आपको ये कि जैसे अलग अलग प्रकार के जो लाइसेंस, अनुमति, पंजीकरण के लिए जो ब्रॉडकास्टर्स हैं उनके जो मतलब अगर उन्हें आवेदन करना है तो उनकी मतलब जल्दी फाइलिंग कर सकेंगे। त्वरित फाइलिंग और प्रोसेसिंग हेतु एक ऑनलाइन पोर्टल सॉल्यूशन है, जल्दी वो उन लोग की प्रोसेसिंग हो सकेगी उनकी फ़ाइल की। इसे सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया। ठीक है, याद रखिए सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया। एक सरल और उपयोगकर्ता अनुकूल वेब पोर्टल है। ये ब्रॉडकास्टर्स को एंड टू एंड समाधान प्रदान करता है। साथ ही ये संबंधित पायतन में पारदर्शिता और जवाबदेहिता भी सुनिश्चित करता है। इससे आवेदन से संबंधित संपूर्ण कार्रवाई को पूरा करने में लगने वाले समय में कमी आएगी। साथ ही ये आवेदनों आवेदकों को अपने आवेदन से संबंधित प्रगति को ट्रैक करने में भी सहायता प्रदान करेगा। तो याद रखिए कि शॉर्ट में कि ब्रॉडकास्ट सेवा पोर्टल नाम से याद रहेगा कि जो ब्रॉडकास्टर हैं उनकी फाइलिंग जो मतलब उनके आवेदन को फास्ट करने के लिए प्रोसेसिंग को, ठीक है। ऑनलाइन पोर्टल है, ठीक है, उनकी फाइल फाइलिंग के लिए, त्वरित फाइलिंग के लिए, ठीक है। और प्रोसेसिंग हेतु एक ऑनलाइन पोर्टल है, सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है, ये याद रखिए इसको। फिर नेक्स्ट है शारीरिक स्वायत्तता और अखंडता, बॉडली ऑटोनॉमी एंड इंटीग्रिटी। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया है कि किसी व्यक्ति को टीकाकरण के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता क्योंकि संविधान के आर्टिकल 21 के तहत शारीरिक स्वायत्तता और अखंडता की रक्षा भी सुनिश्चित की गई है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जैसे अभी देखिए वैक्सीनेशन हो, हो रहा था तो उसके लिए किसी को मजबूर नहीं कर सकते क्योंकि आर्टिकल 21 के तहत हमें क्या है, शारीरिक स्वायत्तता और अखंडता की रक्षा सुनिश्चित की गई है। न्यायालय ने यह भी कहा कि सरकार लोक स्वास्थ्य हितों के लिए व्यक्तिगत अधिकारों पर प्रतिबंध लगा सकती है, ठीक है। तो अगर लेकिन लोक स्वास्थ्य का हित का मुद्दा है तो क्या है, जो हमारे व्यक्तिगत अधिकार है उन पर प्रतिबंध लगा सकती है सरकार। हालांकि ये प्रतिबंध सुप्रीम कोर्ट द्वारा पुट्टास्वामी निर्णय में निर्धारित तीन आवश्यकताओं को पूरा करने वाले होने चाहिए, ठीक है। तो जो पुट्टास्वामी निर्णय था उसमें ये तीन आवश्यकताओं को पूरा करने वाले होने चाहिए। ये आवश्यकता है वैधानिकता, वैध आवश्यकता और अनुपातिकता। तीन वर्ड याद रखिए, वैधानिकता, वैध आवश्यकता और अनुपातिकता। शारीरिक स्वायत्तता अखंडता बच्चों सहित प्रत्येक मनुष्य का अपने शरीर की स्वायत्तता और आत्मनिर्णय का अधिकार है। मतलब क्या है कि शारीरिक स्वायत्तता अखंडता बच्चों सहित जो प्रत्येक मनुष्य अपने शरीर की स्वायत्तता और आत्मनिर्णय का अधिकार है, मतलब कि हमें अपने शरीर पे निर्णय लेने का अधिकार है। सहमति के बिना शरीर में अनुचित हस्तक्षेप इसका उल्लंघन है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिए कि मतलब कि किसी को टीकाकरण के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता आर्टिकल 21 के तहत, लेकिन क्या है कि लोक स्वास्थ्य हित के लिए व्यक्तिगत अधिकारों पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, ठीक है। लेकिन ये क्या है, तीन आवश्यकताओं को पूरा करने वाले होने चाहिए, वैधानिकता, वैध आवश्यकता और अनुपातिकता। इनको बस याद कर लीजिए, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक है सीलबंद आवरण न्यायशास्त्र, सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस। देखिए एक यह सुप्रीम कोर्ट और निचली अदालत द्वारा उपयोग किए जाने वाली एक प्रथा है। इसके तहत सरकारी एजेंसियों से सीलबंद लिफाफों में सूचना मांगी या स्वीकार की जाती है। इस सूचना तक केवल न्यायाधीश की पहुंच हो सकती है। देखिए आपने बहुत सुना होगा न्यूज़ में कि आ, सरकार से सीलबंद लिफाफे में मतलब इसकी सूचना मांगी है या ये सूचना मांगी है, तो ये सुप्रीम कोर्ट और निचली अदालत अदालत जो होती है उनके द्वारा उपयोग की जाने वाली एक प्रथा है। इसके तहत क्या है, सरकारी एजेंसियों से सीलबंद लिफाफों में सूचना मांगी या स्वीकार की जाती है, ठीक है। कि मतलब जो भी सरकारी एजेंसी है उनसे कहते हैं कि आप सीलबंद लिफाफों में सूचना दीजिए। ये सूचना तक केवल न्यायाधीशों की पहुंच हो सकती है। कोई भी विशेष कानून इस सीलबंद आवरण के सिद्धांत को परिभाषित नहीं करता, लेकिन किसी कानून में इस, इस इसके रिलेटेड सिद्धांत को डिफाइन नहीं किया है। आवश्यकता क्यों देखिए, लैंगिक उत्पीड़न या बाल शोषण से पीड़ितों की गरिमा की रक्षा करना, सुरक्षा के अभाव में उनका भावी जीवन प्रभावित हो सकता है। तो इस केस में यदि मामला शासकीय गुप्त बात अधिनियम से संबंधित है, वर्तमान में चल रही किसी जांच को सुरक्षित करने हेतु, तो इस इन मामलों में ऐसा मांगा जाता है। ये छोटे छोटे टॉपिक हैं, ये आपको ध्यान रखने हैं। देखिए ट्रांजिट अग्रिम जमानत, ठीक है, Transit anticipatory bail, ये क्या है? बॉम्बे हाई कोर्ट ने ट्रांजिट अग्रिम जमानत टैब के मुद्दे पर सुनवाई के लिए इस मामले को अपनी बड़ी पीठ को भेजा है। टैब की मांग सामान्यतः तब की जाती है जब किसी व्यक्ति के खिलाफ किसी ऐसे राज्य में मामला दर्ज किया गया हो या होने की संभावना हो जो उस राज्य से अलग है जिसमें उसे गिरफ्तार किए जाने की संभावना है। तो क्या है ट्रांजिट अग्रिम जमानत हम पढ़ रहे हैं, Transit anticipatory bail इसको हम पढ़ रहे हैं। तो क्या है कि बॉम्बे हाई कोर्ट ने ट्रांजिट अग्रिम जमानत के मुद्दे पर सुनवाई के लिए इस मामले को अपनी बड़ी पीठ को भेजा है। जो बॉम्बे हाई कोर्ट है उसने ट्रांजिट अग्रिम जमानत के जो मुद्दे पर सुनवाई के लिए इस मामले को अपनी बड़ी पीठ को भेज दिया है। टैब की मांग कब की जाती है? तब की जाती है जब किसी व्यक्ति के खिलाफ किसी ऐसे राज्य में मामला दर्ज है या होने की संभावना है जो उस राज्य से अलग है जिसमें उसे गिरफ्तार किए जाने की संभावना है। ठीक है, टैब की मांग मतलब जब करते हैं, मान लीजिए कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है, ठीक है, तो मान लीजिए वो है किसी और राज्य का और उसके खिलाफ मामला किसी दूसरे राज्य में दर्ज हो रहा है, तो जब किसी व्यक्ति के खिलाफ किसी ऐसे राज्य में मामला दर्ज किया गया है होने की संभावना है, ऐसी संभावना है कि उस राज्य जो उस राज्य से अलग है जिसमें उसे गिरफ्तार किए जाने की संभावना है, मान लीजिए किसी और में राज्य में है और किसी और में उसको गिरफ्तार किए जाने की संभावना है। ट्रांजिट जमानत का उद्देश्य व्यक्ति को जमानत प्रदान करना है, इससे वह उस राज्य में उपयुक्त अदालत से संपर्क कर सकेगा जहां अग्रिम जमानत के लिए मामला दायर किया गया है। तो ट्रांजिट जमानत का उद्देश्य व्यक्ति को जमानत प्रदान करना है। इसका उद्देश्य क्या है कि ताकि व्यक्ति को जमानत मिल सके, इससे वह उस राज्य में उपयुक्त अदालत से संपर्क कर सकेगा। तो वो जो राज्य है उस राज्य में उपयुक्त अदालत जो होगी उससे संपर्क कर सकेगा जहां अग्रिम जमानत के लिए मामला दायर किया गया है। ठीक है, टैब को दंड प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी के तहत परिभाषित उल्लिखित नहीं किया गया है। ठीक है, इसको मतलब परिभाषित नहीं किया गया है सीआरपीसी की तरह। सीआरपीसी की धारा 438 गिरफ्तारी की आशंका वाले व्यक्ति को जमानत प्रदान करने का प्रावधान करती है। तो अगर किसी को गिरफ्तारी की आशंका है तो उस व्यक्ति को जमानत प्रदान करने का प्रावधान करती है ये धारा। अब देखिए संविधान पीठ, कॉन्स्टिट्यूशन बेंच। हाल ही में सीजेआई ने आश्वासन दिया है कि सुप्रीम कोर्ट में कम से कम एक संविधान पीठ पूरे वर्ष कार्य करेगी। तो सीजेआई ने क्या कहा कि उन्हें आश्वासन दिया कि सुप्रीम कोर्ट में कम से कम एक संविधान पीठ पूरे वर्ष कार्य करेगी। वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ के समक्ष कुल 492 मामले लंबित हैं, 492 मामले लंबित हैं। ठीक है, इनमें कानून और संविधान की व्याख्याओं के प्रश्नों से जुड़े 53 मुख्य मामले भी शामिल है। कानून और संविधान की व्याख्या के प्रश्नों से जुड़े 53 मुख्य मामले भी इसमें शामिल हैं। संविधान पीठ सुप्रीम कोर्ट की एक पीठ होती है। संविधान पीठ क्या है? सुप्रीम कोर्ट की एक पीठ होती है। इसमें पाँच या अधिक न्यायाधीश किसी मामले की सुनवाई करते हैं। देखिए, संविधान पीठ में पाँच या अधिक न्यायाधीश किसी मामले की सुनवाई करते हैं। संख्या ध्यान रखिए, पाँच या उससे अधिक। वर्तमान में इनका गठन आवश्यकता पड़ने पर भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा अस्थायी आधार पर किया जाता है। तो अगर ज़रूरत पड़ती है तो जो मुख्य न्यायाधीश होता है वो इसका गठन करता है। आ, मतलब इनका गठन आवश्यकता पड़ने पर भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा अस्थायी आधार पर, मतलब टेम्परेरी इनका वो गठन करता है। लेकिन अभी वो क्या कह रहा है कि पूरे वर्ष कार्य करेगी है। संविधान पीठ का गठन केवल तभी किया जाता है जब निम्नलिखित में से एक या अधिक परिस्थितियाँ मौजूद हों। कब करते हैं? संविधान का आर्टिकल 143 जो है, जब किसी मामले में संविधान की व्याख्या से संबंधित कानून का कोई महत्वपूर्ण प्रश्न शामिल हो। कब करते हैं संविधान पीठ के का गठन? जब संविधान की व्याख्या से संबंधित, मतलब संविधान की व्याख्या करने, संविधान की व्याख्या से संबंधित कानून का कोई महत्वपूर्ण प्रश्न शामिल हो, ठीक है, संविधान की व्याख्या की ज़रूरत हो, ऐसा कोई कानून का कोई महत्वपूर्ण प्रश्न शामिल हो तब। आर्टिकल 145 का क्लॉज 3, जब भारत का राष्ट्रपति आर्टिकल 143 के तहत किसी तथ्य या कानून के प्रश्न पर सुप्रीम कोर्ट से राय मांगे। जब राष्ट्रपति आर्टिकल 143 के तहत किसी तथ्य या कानून के प्रश्न पर अगर सुप्रीम कोर्ट से राय मांगे तब, ठीक है, संविधान पीठ का गठन होता है। जब सुप्रीम कोर्ट की दो या तीन न्यायाधीशों वाली पीठ कानून के समान प्रश्न पर परस्पर विरोधी निर्णय देती है तब एक बड़ी पीठ द्वारा अंतिम निर्णय देना आवश्यक होता है, हो, जा, हो जाता है। देखिए, मान लीजिए अगर दो या तीन जज हैं, ठीक है, वाली पीठ है, अगर मान लीजिए कानून के समान प्रश्न पर परस्पर विरोधी निर्णय देते हैं, मान लीजिए दो हैं, एक अलग बात कह रहा है, एक अलग बात कह रहा है, ऐसे, तो फिर क्या है, एक बड़ी पीठ बना देंगे, पाँच की बना दी, फिर वो अपना अंतिम निर्णय देते हैं। जब तीन न्यायाधीशों की पीठ द्वारा दिए गए किसी निर्णय पर बाद में तीन न्यायाधीश की एक अन्य पीठ संदेह व्यक्त करती है, तब वह पहली पीठ के फैसले पर पुनर्विचार के मामले को एक बड़ी पीठ को भेजने का निर्णय लेती है, तो फिर बड़ी पीठ बना देते हैं। तो इन मामलों में संविधान पीठ का गठन किया जाता है, यानी कि पांच जजेस की होती है संविधान पीठ। देखिए क्या होती है क्यूरेटिव पिटीशन, उपचारात्मक याचिका। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को सूचित किया कि वह भोपाल गैस त्रासदी के पीड़ितों को दी जाने वाली मुआवजा राशि में वृद्धि की मांग करने वाली उपचारात्मक याचिका पर विचार करेगी। ठीक है, केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को क्या कहा है, सूचित किया है कि वह जो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी उसमें पीड़ित को दी जाने वाली जो मुआवजा राशि में वृद्धि की जो मांग है करने वाली जो क्यूरेटिव पिटीशन है, उपचारात्मक याचिका, उस पर विचार करेगी। उपचारात्मक याचिका उस व्यक्ति के लिए उपलब्ध अंतिम संवैधानिक उपाय है जिसकी पुनर्विचार याचिका को न्यायालय ने खारिज कर दिया। ठीक है, ठीक है, तो जो क्यूरेटिव पिटीशन होती है, उपचारात्मक याचिका, उस व्यक्ति की उपलब्ध अंतिम संवैधानिक उपाय होता है जिसकी पुनर्विचार याचिका, रिव्यू पिटीशन जो होती है, उसको न्यायालय ने खारिज कर दिया है, तो फिर उसके बाद वो क्यूरेटिव पिटीशन डाल सकता है। उपचारात्मक याचिका का संविधान में कोई उल्लेख नहीं है, ठीक है। क्यूरेटिव पिटीशन का संविधान में कोई उल्लेख नहीं है, ध्यान रखिए। यह अवधारणा सुप्रीम कोर्ट के रूपा अशोक हुर्रा बनाम अशोक हुर्रा अन्य वाद में दी थी। यह अवधारणा क्या है? सुप्रीम कोर्ट के जो रूपा अशोक हुर्रा बनाम अशोक हुर्रा अन्य वाद में दी थी। पुनर्विचार याचिका का उल्लेख संविधान के आर्टिकल 137 के तहत किया गया। जो पुनर्विचार याचिका है, रिव्यू पिटीशन, ठीक है, उसका उल्लेख संविधान के आर्टिकल 137 के तहत किया गया है। यह आर्टिकल यह अनुच्छेद सुप्रीम कोर्ट को अपने दिए गए किसी भी फैसले आदेश की समीक्षा करने का अधिकार देता है। मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट ने कोई फैसला दिया है तो वो उसको दोबारा देख सकता है, उसकी समीक्षा करने का अधिकार देता है ताकि न्याय की विफलता को रोका जा सके। तो आगे के टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। Thank you.